Hello friends, welcome to my channel Ram Technical Help. So friends, अगर आपको विंडोज इंस्टॉलेशन के टाइम पर या फिर आप विंडोज स्टार्ट करते हो, शट डाउन करते हो, अगर आपको ये एरर आ रहा है no bootable bootable device found, press one key for retry boot and press two key for setup utility and press five key to run onward diagnostic. अगर आपके सिस्टम पर ये आपको एरर आ रहा है जब आप विंडोज स्टार्ट करते हो, शट डाउन करते हो या फिर विंडोज इंस्टॉलेशन के टाइम पर भी आपको ये एरर आपको देखने को मिलता है। इस एरर को फिक्स करने के लिए हम लोगों को क्या-क्या करना है और कौन से इसमें मेथड आपको यूज करना है, हम लोग सब इस वीडियो के अंदर जानने वाले हैं। मैं आपको ये जो एरर आ रहा है आपका, इसके अंदर क्या आपको विंडोज के अंदर सेटिंग करना है, क्या स्टेप्स करने हैं, सब इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और पहली बार आए हैं, प्लीज सब्सक्राइब माय चैनल। ऐसी बहुत सारी Videos आपको यहाँ पर मिल जाएंगी, चाहे वो laptop, डेस्कटॉप, यूट्यूब या फिर किसी भी टाइप का आपको किसी भी सॉफ्टवेयर में कुछ भी प्रॉब्लम आ रहा है तो हर टाइप का आपको यहाँ पर वीडियो मिल जाएगा। ठीक है, तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स आपको क्या करना है, आपको कोई भी स्टेप्स मिस मत नहीं करना, मिस नहीं करना आपके इसके अंदर। ठीक है, सो फ्रेंड्स उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर जो आपका ये स्टार्ट बटन है यहाँ पर आप क्लिक कर देना है और F2 प्रेस करना है। आपको फास्ट F2 प्रेस करना है कीबोर्ड से, ताकि ये बायोस में जा सके। आपको ये बायोस के अंदर लेके जाना है। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर हम लोग बायोस के अंदर आ चुके हैं। तो आपको यहाँ पर कुछ सेटिंग्स इनेबल करना है। यहाँ पर फ्रेंड्स आपको सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पर सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन जो ये पहला टैब, सेकंड वाला टैब दिख रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। ठीक है, और उसके बाद आपको इसको एक्सपेंड कर लेना है। एक्सपेंड करने के बाद यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शंस मिलेंगे। यहाँ पर आपको जो ये साटा ऑपरेशन है यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे इसके अंदर। ठीक है, तो यहाँ पर आपको AHCI वाला ऑप्शन सिलेक्ट करना है, मतलब इनेबल करना है इसको। अगर आपके पास ये डिसेबल्ड है तो इसको इनेबल कर लीजिए, और अगर ये यही आपको ऑप्शन चेक करके रखना है इसके अंदर। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर थोड़ा नीचे की तरफ आओगे, यहाँ पर आपको डेट और टाइम मिलेगा, इसको हम लोगों को कर देंगे। जनरल, जनरल सेटिंग्स के अंदर आपको आना है, जो ये फर्स्ट वाली सेटिंग है यहाँ आपको, यहाँ पर आपको आना है और यहाँ पर आपको डेट और टाइम पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको ये मेरा टाइम यहाँ पर इनकरेक्ट दिखा रहा है तो हम लोग इसको अभी ठीक कर लेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर आपको प्रॉपर डेट और टाइम रखना है। ठीक है, आपके करंट टाइम के हिसाब से करंट ईयर और करंट डेट और करंट जो टाइम है आपका सिस्टम का, या फिर आपका जो अभी चल रहा है टाइम, वो आपको मतलब करंट वाला टाइम रखना है। ओके, उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर वापस इसको एक बार एक्सपेंड कर लीजिए जनरल वाले ऑप्शन को, और यहाँ पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको एक बूट सीक्वेंस का एक ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। हमारा साटा ऑपरेशन कंप्लीट हो गया, डेट एंड टाइम कंप्लीट हो गया। अभी थर्ड ऑप्शन में आपको क्या करना है, ये बूट सीक्वेंस पर क्लिक करना है। बूट सीक्वेंस पर जब आप क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं बूट लिस्ट के ऑप्शन के अंदर, लेगेसी मोड और यूईएफआई, ठीक है। अगर आपका यहाँ पर ये यूईएफआई ऑप्शन इनेबल्ड है तो आप इसको लेगेसी कर लीजिए। ओके, लेगेसी करने के बाद आपको यहाँ पर वापस आना है और यहाँ पर आपका जो ये सिक्योर बूट है, आप यहाँ पर देख पा रहे हो, यहाँ पर इस, जब इसको एक्सपेंड करते हो तो यहाँ पर सिक्योर बूट का एक ऑप्शन मिलेगा इनेबल वाला, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। और यहाँ ऊपर की तरफ फ्रेंड्स अगर आपका ये इनेबल्ड है, ठीक है, और जब आप इस पर इनेबल करोगे तो ये एरर दे देगा आपको, इसको स्किप कर दीजिए। और यहाँ पर आपको इसको डिसेबल्ड ही रखना है, जो ये सिक्योर बूट इनेबल्ड है आपको इसको डिसेबल कर लेना है। अगर आपका सिस्टम यहाँ पर ऑलरेडी डिसेबल्ड है तो एक बार इनेबल करके देख लीजिए कि आपका ये प्रॉब्लम ठीक हुआ है या नहीं हुआ, नहीं तो हम लोगों को यहाँ पर डिसेबल्ड ही रखना है इसको, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये सेटिंग्स हो गया है। सबसे पहले तो हम लोगों ने बूट सीक्वेंस का सेटिंग्स इनेबल किया, फिर डेट और टाइम, अब इसके बाद साटा ऑपरेशन ये भी हम लोगों ने सेट किया था, अभी हम लोगों ने इसके बाद ये वाला ऑपरेशन, ऑपरेशन हम लोगों ने सिलेक्ट किया था, ठीक है। तो ये चार सेटिंग्स के अंदर आपको इनेबल करना है। उसके बाद आपको ये अप्लाई करना है। नीचे की तरफ आप देख पा रहे हो कि यहाँ पर एक अप्लाई का ऑप्शन है, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये एक डायलॉग ओपन हो जाएगा, इसको ओके कर दीजिए। ओके करने के बाद आपको यहाँ पर एक एग्जिट का बटन दिखेगा नीचे की तरफ, ठीक है। नीचे की तरफ एक एग्जिट का बटन है, यहाँ पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करते ही ये स्टार्ट हो जाएगा मशीन। देखिए यहाँ पर ये स्टार्ट हो गया है, बूट हो गया जो आपका मशीन। अभी ये रिस्टार्ट होके बूट हो जाएगा आपके विंडोज के अंदर। यहाँ पर देख पा रहे हो कि आपको अभी वो एरर नहीं आ रहा है जो हम लोगों को F1, F2, F5 वाला जो एरर आ रहा था आपको विंडोज स्टार्ट के टाइम पर या फिर विंडोज इंस्टॉलेशन के टाइम पर भी अगर आपका ये एरर आ रहा है तो वो भी आपका फिक्स हो जाएगा। ये यहाँ पर हमारा विंडोज स्टार्ट हो गया है। अभी हम लोगों को यहाँ पर जो एरर आ रहे थे हम लोगों को F1, device not found करके और F1, F2 और F5 अभी वो नहीं आ रहा है।
अभी आपको इसके मैं एक बार लॉगिन करके भी दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स इधर आप देख पा रहे हो कि जो हमारा सिस्टम था हम लोग उसके अंदर लॉगिन हो चुके हैं और यहाँ पर हमारा जो स्क्रीन है वो वापस आ चुका है, मतलब प्रॉपर तरीके से आ चुका है और आपको जो एरर आ रहा था वो अभी नहीं आ रहा है। तो आई होप आप समझ गए होंगे कि अगर आपके सिस्टम के अंदर F1, F2 और F5 और डिवाइस नॉट फाउंड का एक एरर आ रहा है तो उसको आपको कैसे फिक्स करना है। अगर आपको ये मेरा वीडियो, वीडियो अच्छा और हेल्पफुल लगा और इससे आपका प्रॉब्लम ठीक हो गया है, please subscribe my channel, like और शेयर प्लीज, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो यूट्यूब पर अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा। Thank you so much.